करक रासी वालों का आजे का रासी फल याने की 30 मई 2020 का रासी फल तो नमशकार मित्रों आईए आज के वीडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 30 मई 2020 के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है अश्ट में नक्छत्र है मगः उसके बाद पुर्बा फालगुनी पक्छ है सुकल पक्छ और दिन है सनी बार आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के 23 मिनट में और सुर्यास्त है 7 बज के 13 मिनट में रितू है ग्रिस्म और आज का दिन काल है 13 घंट 49 मिनट 48 सेकेंड का महिना है जेस्ठ और आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बज के 51 मिनट एम से 12 बज के 50 मिनट पी एम तक और असुभकाल सुरू होता है 5 बज के 23 मिनट एम से 7 बज के 14 मिनट एम तक और राहुकाल है 8 बज के 51 मिनट एम से 10 बज के 35 मिनट एम तक और दिसासूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो के नीचे जैस सनी देब कमेंट कर दें इसके बाद वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहला है आपका पाड़िवारिक जीबन, मित्रों पाड़िवारिक जीबन के लिहाद से आपका शमय सामान है न जियादा बिहतर, न जियादा खराब आज के दिन अपने घर पड़िवार में सभी लोगों के शाथ अपने बेभार में आप नम्रता रखें, बिनम्रता रखें और अपने गुसे पर आप काबू रखें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले वक्त में आपका पाड़िवारिक जीबन सही होगा और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपका पाड़िवारिक जीबन खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका धन संपत्ती तो पैसों के लिहाज से आपका शमैस ही रहने वाला है आज के दिन अगर आप कहीं भी धन संपत्ती का निवेश करना चाहते हैं तो आप निवेश करें लेकिन दिन के दूसरे हिस्से में आप निवेस करें ये आपके लिए फाइदे मंद रहेगा दिन के बारह बजे के बाद अगर आप निवेस करते हो तो इस निवेस के माध्यम से आने वाले वक्त में आपको फाइदा काफी जयादा होगा इसके बाद है आपका श्वास्त तो श्वास्त के लिहाज से आपका शमय सामाने से काफी ज्यादा नीचे है आज के दिन आप अपने रहन सहन अपने खान पान का पूरा ध्यान रखें आप मेंसे जो भी लोग नशापान करते हों तो आज के दिन आप नशापान बिलकुल भी न करें इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो आज के दिन हो सकता है तो आपके वजह से आपके करबे शब्दों के वजह से आपके और आपके प्रेमी के बीच थोड़ा बहुत बहस होगा थोड़ा बहुत नोक जोक होगा और इस वजह से आपका प्रेम शंबंध आज के दिन क इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के लिहाज से आपका शमय सामान्नी है न जयादा बेहतर न जयादा खराब। आज के दिन हो सकता है तो अपने कामकाज में अपने काडे छितर में किसी विक्ती के शाथ आपका नोक जोक होगा किसी विक्ती के शाथ आपका जगरा हो जाएगा और इस वजह से आपका कामकाज खराब हो जाएगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को दोस्तों उपाई बहुत सामान्य है आज के दिन आप साधू शंत की सेबा करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका शमय सांदर हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है के सरिया और पीला शुभ अंक है आपके लिए छे यणि की सिक्स तो मित्रों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वेडियो को आप लाइक कर दें वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर ल प्रड़े